भारतिय टीम ने आखिकार वानखेडे स्टेडियम में लक्ष का बचाव करते हुए तीन मैचों की टी टूंटी सिरीज वेस्ट अंडीस से जीत ली जीत हासिल करने के बाद कोली ने ऐसे अनुश्का के लिए अन्मोल उपहर बताया मैच प्लानिंग पर उन्होंने कहा कि इस बारे में पहले भी बता चुका हूँ हम वहां पर बस जाना चाते थे और अपने प्लैन को तरीके से ठहरना था मैं सही इस सिती में क्रीज पर आया इसके बाद में आगे बढ़ा मैंने मैच के दोरान केल से कहा कि एक छोड़ समाल कर बल्ले बाजी के उसने वैसे ही किया वही अपनी तूफानी पारी का विशेश बताते हुए कोली ने कहा कि विशेश पारी थी और हमारी शादी की दूसरी सालगिरा भी थी ये एक स्पेशल गिफ्ट था पहले बल्ले बाजी करते हुए हमने जीत हासिल की और वास्तों में अच्छा महसूस किया मुझे पता है कि मैं तीनों प्रोरूप में योगदान दे सकता हूँ मुझे लगता है कि बीच में दो लोग स्पस्ट के साथ राहुल और रोहित ने आज जिस तरह से खेला वो ये आज की कुंजी है कोली ने कहा कि पहले बल्ले बाजी करते हुए हम बहुत तंग और हिचकिचा रहे हैं लेकिन इस बिच ने हमें स्वतंतर रोब से खेलने की अनुमती दी जब आप बोर्ड पर 20-25 रखते हैं तो आप वास्तों में दबाव मैसूस नहीं करते और स्टेलिया में विशकप खेलते हुए हमें ये पता लगाना होगा कि हमारी सीमाए कितनी बड़ी है आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब क्रिकेट केसरी पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अमनियादो पंजाब केसरी दिल्ली अमनियाधो प्रेख यूटफ तर पर जिल्ससाओ जिल्सक्ता है अगर ये वीडियोग मार प्रेख जिल्क सब्सक्राइब के एष करना पस stimulist झाल. झाल झाल